लास्ट कुछ सालों में अगर देखेंगे तो Indian Government जो लोग थोड़ा बहुत प्यार करते हैं Environment को उन लोग को अगर पूछेंगे तो वो लोग बोलेंगे EV लेने के लिए मतलब कोई भी petrol या फिर diesel car जो होती है conventional cars और bikes वो सब छोड़के आप EV में shift हो जाएए ऐसा ही सुनने को मि अगर देखा जाए इस हरकार की तरफ से भी बहुत जादा सबसीरी मिलती है और भी बहुत जादा discount भी मिलता है बहुत सारे चीजों के उपर tax में benefit मिल जाता है और भी बहुत कुछ facilities आप लोग को extra करके मिलता है और अगर normal people से देखेंगे तो बहुत ही जादा appreciation मिलता है आप बहुत ही जादा फाइदे की बात होगा या फिर थोड़ा बहुत यहां पर कुछ घाटा ही देखने को मिलेगा या फिर eco friendly होने के जगा यह क्या ecosystem को और भी जादा खराब कर रही है यह सब चीज जानेंगे इस वीडियो में EV मतलब electric vehicle यह नाम सुनते ही आप लोग के दिमाग में एक ही चीज आएगा एक scooter, bike या फिर एक car जो चलती है electric से और इसमें लगा हुआ होता है electric motor मतलब normal combustion engine जो मिलता है उसके जगा पे यहां पे मिलता है electric motor और यह चलती है battery से और यह battery आप आपके घर में या फिर कोई जगा पे जहां पे electricity available हो वहां से आप इसको charge कर सकते हैं और उसके हिसाब से इसको use भी कर सकते हैं तो यह सब vehicle में positive चीज को अब देखेंगे तो क्या होता है तो यहां पे sound बहुत ही कम होता है pollution मतलब जो carbon monoxide की बात करते हैं हम लोग normal engine में conventional engine में जो है petrol और diesel वो सब चीज यह सब क positive लेकिन बहुत ही अच्छे से अगर आप सोचेंगे तो एक चीज देखे एक चीज मोटे मोटे तोर पर तो आपके दिमाग में आ ही रहा होगा कि जो भी electric vehicle हम लोग use करते हैं वो car हो bike हो या फिर हो एक scooter तो उसमें जो electricity मिलता है मतलब हम लोग जब घर से उसको charge करते हैं तो यह सब company से यह सब चीज हम लोग को मिलता है और वो लोग हम लोग electricity कहां से produce करके देता है कोई लेका use होता है वहाँ पे या फिर use होता है petrol diesel या फिर कोई ऐसा चीज जो environment को बहुत ज़ादा harm पहुँचाती है तो directly तो नहीं लेकिन indirectly हम लोग वही same चीज ही कर रहे हैं यह त है जो आर्थ में बहुत मतलब खुदाए के बाद मतलब माइनिंग के बाद मिलता है और यह उतना आसानी से नहीं मिलता है तो माइनिंग जब होता है उसमें भी बहुत ज़धा pollution होता है उसके बाद यह सब बैटरी बहुत जादा pollution और अगर देखा जाए कोई भी battery 8 ये तो ही चलती है उसके बाद इसको replace करना पड़ता है तो फिर से वही सेम चीज आप लोगो देखने को मिलता है और कोई भी आकर आप यी भी देखेंगे तो maximum costing जो पे करना पड़ता है वो batteries के लिए ही पे करना पड़ता है वो एक बार में ही आपको battery में देना पर रहा है और इतना कुछ होने के बाद भी जब आप कोई भी EV को लेके कहीं पे जाते हैं long drive या फिर long ride तो छोड़ ही दीजिए क्यूंकि अभी भी इंडिया में उतना ज़ादा infrastructure आगे नहीं गया है कि कहीं पे भी आप इसको चार्ज कर सके और अगर आपको मिलता भी है तो time बहुत ज़ादा consume कर लेता है यह charge होने में मतलब petrol या diesel भराने में जितना time लगता है उससे बहुत ज़ादा time यह से batteries charge होने में लगता है अभी भी कोई ऐसा technology नहीं आया है जो एक या दो minute में पूरा charge करके दे देगा आपके battery को और भी एक छोटी चीज़ देखने को मिल रहा है जो उतना ज़ादा खास भी नहीं है लेकिन उतना ज़ादा ignore भी नहीं कर सकते हैं इंडिया में अगर दे alert होके side में चले जाएंगे लेकिन EVs में यही एक problem है यहाँ पर कोई भी sound देखने को नहीं मिलता है तो यह भी थोड़ा बहुत safety issue आप बोल सकते हैं इसके बाद और भी एक problem देखा जा रहा है जो है इसके service और थोड़ा बहुत अगर कोई काम आ जाता है तो वो लेके आपक चीज अभी भी नहीं है maximum लोगों को पता ही नहीं है कौन सा चीज किस काम में लगता है और कैसे आप इसको ठीक भी कर सकते हैं तो इसके लिए कहीं पे भी आप इसको service नहीं कर पाएंगे और last but not least और एक problem देखा जाएगा जो है जब भी कोई technology नहीं होती है मतलब कोई भी जो first में रहेंगे तो जो problem भी face करेंगे वो भी आप सबसे पहले ही face करेंगे तो अभी के time में तो मेरा suggestion यहीं रहेगा अगर आपका कोई भी vehicle खरीबने का मन हो first hand या फिर second hand bike, scooty या फिर car अभी के time के लिए तो petrol, diesel, car ही सबसे ज़्यादा बढ़िया है लेकिन यहाँ पे औ या फिर आप hybrid की तरफ भी जा सकते हैं वहाँ पे costing थोड़ा सा ज़्यादा पर जाएगा लेकिन आप थोड़ा बहुत reliable रह सकते हैं तो यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और ऐसे ही informative बहुत ज़्यादा वीडियो इस चैन करना मत भूलिए और ऐसे ही और कोई वीडियो में मिलते हैं आप लोग के साथ